Hello friends, GK Prince academy में आप सभी का स्वागत है। मैं राकेश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सैन सेवा चयन आयोग चकबंदी लेखपाल भर्ती परीक्षा, जो कि आठ नवंबर 2015 को हुआ था। फर्स्ट शिफ्ट का जो पेपर था, तो उसका उस पेपर को है जो आज हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, खासकर लेखपाल के पेपर को देखते हुए, क्योंकि <clears throat> जो आने वाला पेपर है अभी जैसे यूपी ट्रिपल एस सी करा रही है इस बार भी, लेकिन इसका क्या किया है, थोड़ा सा सिलेबस चेंज किया है। और इसमें यह भी हुआ कि जो पेट क्वालिफाइड है वही जो है पेपर इस बार लेखपाल का दे पाएगा, या फॉर्म भरा जा रहा है अभी नहीं तय किया गया है कि किस बेस पर लिया जाएगा, ठीक है। तो ये तो कंफर्म है कि जो पेट क्वालिफाइड वही फॉर्म भर सकता है। उसके बाद वो शॉर्ट लिस्टेड करेंगे, वो जो भी जितने भी परसेंटेज पर बुलाएंगे तो वो लोग पेपर देंगे, ठीक है। तो चलिए इसी पर हम एक, एक Previous Year Question Paper है जो कि चकबंदी लेखपाल का है, और जो कि देखना ज़रूरी है कि इसमें क्या क्या जो है 2015 के पेपर में पूछा गया था, ठीक है, और आया था। तो ये जो है परीक्षा मंथन की बुक में जो दिया गया है, इसमें दो चकबंदी लेखपाल के, ठीक है, 2008 के, 2015 के दो चकबंदी लेखपाल के, और दो फर्स्ट एंड सेकंड शिफ्ट के राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा जो कि 2015 में हुआ था इसके पहले। तो वो ये सारे पेपर हम हल कराएंगे, करेंगे, बारी बारी से देखेंगे एक एक प्रश्न रोज़, ठीक है। इसके बाद पांच जो है प्रैक्टिस सेट है, मॉडल पेपर है, उसको भी देखेंगे, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट होने वाला है ये वीडियो। और तो वीडियो को देखने से पहले हमारे जो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो चैनल से जुड़े रहें, क्योंकि सभी जो है बेल आइकन दब क्लिक कर दें, जिससे कि नया वीडियो जो अपलोड होगा तो आपको जो उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा तुरंत, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस पेपर को डिस्कशन करते हैं। और इसमें जो है, हाँ, एक पोर्शन मैथ को इसमें नहीं लिया गया, ठीक है। मैथ के पोर्शन को छोड़ के बाकी जो है हिंदी हुआ, हिंदी के बाद इसमें जीएस और जो है ग्राम समाज के जो क्या नाम पूछा जाए पूछा जा गया था क्वेश्चन, तो वो सारे सारे इसमें लिए गए हैं, समाहित किए गए, तो उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। मैथ को हम अलग से देखेंगे। अभी क्या है कि मेरे पास लैपटॉप है नहीं, तो इसलिए मैथ के क्वेश्चन को मैंने छोड़ रखा है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले जो है इसमें देखते हैं, पहला क्वेश्चन है हिंदी से ही, बच्चे बस से पाठशाला जाते हैं, तो इस वाक्य में कौन सा कारक है ये बताना है, ठीक है। तो देखिए, बच्चे बस से पाठशाला जाते हैं, तो कारक पहचानने के लिए जो इसमें ये आ, सा है, जिसे आपने देखा होगा कर्ता ने, यानी कि अगर कर्ता कारक वहाँ पर होगा जहाँ पर ने शब्द आएगा, ठीक है, कर्ता ने कर्म को, अगर कर्म है वहाँ पर कर्म कारक होगा जहाँ पे को शब्द आएगा, ठीक है। कर्ता ने कर्म को करण से, ठीक है, जहाँ पे करण कारक होगा वहाँ पे से शब्द आएगा। तो देखिए इसमें से शब्द आ रहा है, तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो करण कारक हो जाएगा और बी पार्ट इसका सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसके बाद हम देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। तो वाचस्पत, वाचस्पत में किस समास का समस्त पद है ये बताना है। तो देखिए समास शब्द का जो है मैंने करवा दिया है बुक से, घटना चक्र की बुक से रिलेटेड, तो वो चैप्टर पूरा हो चुका है, आप लोग उसको देख लीजिए, बहुत ही बढ़िया है क्योंकि उससे क्वेश्चन इससे तो बनेंगे ही बनेंगे, ठीक है। तो समास आप लोग वहाँ से जाकर पढ़ सकते हैं और उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप भी देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए वाचस्पत में जो है किस समास का समस्त पद है, तो इसमें देखिए अलुक तत्पुरुष आएगा, ठीक है। आंसर इसका अलुक तत्पुरुष हो जाएगा, बी पार्ट सही हो जाएगा। अब ये अब न तत्पुरुष क्यों नहीं होगा, संबंध क्यों नहीं होगा, बहुव्रीहि क्यों नहीं होगा, तो ये इसके लिए आप वो वीडियो देख लीजिएगा समास पद, तो उसमें आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो वह लाचार है क्योंकि वह अंधा है, इस वाक्य में कौन सा अवयव है ये बताना है, ठीक है। तो इस वाक्य में जो है कारणवाचक है, ये अवयव है, ठीक है। आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निर्देश दिया गया है कि निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द चुनना है। अगले जो है चार प्रश्न संख्या चार और पाँच में दिए गए हैं, ठीक है। तो चार में दिया गया है समुद्र का पर्यायवाची बताना है, तो समुद्र का पर्यायवाची इसमें जो है अरणो हो जाएगा, अरणो। आंसर इसका ए पार्ट सही हो जाएगा, अरणो, ठीक है। इसके बाद आप पर्यायवाची से संबंधित अगर चीज़ें कुछ जाननी हो तो पर्यायवाची शब्द का जो है घटना चक्र की बुक का मैंने करा दिया है और वो जो है उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप लोग वहां से भी इसको विस्तार से देख सकते हैं क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जितने जितने इंपॉर्टेंट पर्यायवाची शब्द हैं वो सारे मैंने कराए हुए हैं। सौदामिनी की बात करें तो ये किसका पर्यायवाची, विद्युत, तो ये विद्युत का पर्यायवाची है, ठीक है। विद्युत का चपला भी होता है और तड़ित भी होता है, ठीक है, सौदामिनी भी होता है। तो ये सारी चीज़ें मैंने करा चुका है उसमें पर्यायवाची शब्द में, तो आप लोग वहाँ से उसको देख सकते हैं, ठीक है। बी पार्ट इसका आंसर सही हो जाएगा। इसके बाद संरचना शब्द के लिए कौन सा पर्याय शब्द अनुचित होगा ये बताया गया है, मतलब बताना है इनमें से। तो देखिए इसमें जो है उद्भावना शब्द जो है इसका ये अनुचित हो जाएगा इसके लिए। संरचना में संगठना करना, संरचना, विन्यास, परिचित, ये सारे पर्याय जो इसके पर्याय होंगे। बाकी उद्भावना जो है ये पर्याय नहीं होगा इसका, पर्याय में इस पर्यायवाची ही बताना है इसका, ठीक है। तो आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा। अगला है रौद्र रस का स्थायी भाव क्या है, ठीक है। देखिए रौद्र रस पूछा गया है, नए वाले जो सिलेबस दिया गया है उसमें रस का जो है आ, सिलेबस में नहीं दिया गया है, ठीक है, यानी कि रस से क्वेश्चन नहीं आ सकता है, लेकिन हम लोग देख सकते हैं रौद्र का स्थायी भाव पूछा गया है तो रौद्र का होता है क्रोध, ठीक है। आंसर ये पार्ट हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस छंद का प्रथम व अंतिम शब्द एक सा होता है, तो वो होता है कुंडलियाँ, ठीक है। कुंडलियों का प्रथम शब्द और अंतिम शब्द एक सा होता है, ठीक है, एक समान होता है। तो इस तरीके से आंसर इसका ए पार्ट सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सहशास्त्र में उचित निम्न में से कौन सा है, ठीक है। इसमें से बताना है कि इसका विघटन अगर हम करेंगे तो किस तरीके से करेंगे। तो देखिए इसको विघटन करने से सत प्लस शास्त्र होगा, तो आंसर इसका डी पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है। और ये दोनों मिलकर सहछात्र बन जाते हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कौटिल्य का विलोम शब्द क्या होगा? तो कौटिल्य का विलोम शब्द जो है आर्जव होता है, ठीक है। आंसर इसका डी पार्ट सही हो जाएगा, आर्जव। अब ये आप लोग ये विलोम शब्द का भी मैंने कराया हुआ है वीडियो, तो उसको भी उसको देखिए, इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक है, क्योंकि विलोम जो है नए नवीनतम पाठ्यक्रम में दिया गया है, तो <clears throat> वो विलोम शब्द का हो चुका है, आप लोग वहाँ से उसको देख सकते हैं, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगला प्रश्न है कि अब पढ़कर क्या होगा, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है यह बताना है, ठीक है। तो इसमें पूर्वकालिक क्रिया है, ठीक है। आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा, पूर्वकालिक क्रिया। अब पढ़कर क्या होगा, तो पूर्वकालिक क्रिया इसमें दर्शाया गया है। अगला प्रश्न है किस वर्ण का उच्चारण का स्थान जो है कंठ और तालु है, यानी ये देखिए इसमें जो है पूछा गया है कि कौन सा ऐसा वर्ण है जो कंठ तालु से बोला जाता है या उच्चारण स्थान है उसका। तो देखिए इसमें अय जो है अय, ये कंठ तालु होता है इसका उच्चारण स्थान, ठीक है। आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है शुद्ध वाक्य का चयन करें, तो शुद्ध वाक्य इसमें से देखिए कौन होगा, माता पिता की शुश्रू शुश्रूषा करनी चाहिए, ठीक है। दूसरा है तूफान आने का संदेह है, ठीक है। इसके बाद <clears throat> अनेक निरपराध दंड के भागी हुए, ठीक है। इसके बाद इसके एक मात्र दो कारण हो सकते हैं। देखिए यहाँ एक मात्र होगा या फिर दो होगा, ये दोनों में से एक ही हो सकता है, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। और इसमें तूफान आने का संदेह, तूफान का संदेह होगा, यहाँ आने का लगाने का कोई तुक नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे जो है शुश्रूषा नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से आंसर इसका सी पार्ट से होगा, अनेक निरपराध दंड के भागी हुए, ठीक है। तो आंसर इसका शुद्ध जो वाक्य होगा वो अनेक निरपराध दंड के भागी हुए। अगला है जुगुप्सा का स्थायी भाव क्या होगा, जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव हो, तो ये जो होता है विभत्स रस का स्थायी भाव होता है। आंसर इसका सी पार्ट से ही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निह निह प्लस कलंक का सही संधि शब्द कौन सा होगा, तो देखिए विसर्ग संधि है। विसर्ग संधि में क्या होता है, जब वर्णों को जोड़ा जाता है तो इसमें जो है ये जो अंग की बिंदी है ये हटके यहाँ पे निष्कलंक इस टाइप का लिखा जाता है, ठीक है। तो आंसर इसका डी पार्ट से ही हो जाएगा, निष्कलंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है पीढ़ी दर पीढ़ी चलने चला आने वाला, इसके लिए एक समुचित शब्द बताना है कौन सा होगा। तो देखिए पीढ़ी दर पीढ़ी जो चला आता है उसको कहा जाता है अन्वयागत, ठीक है, अन्वयागत, अन्वयागत, अन्वयागत जो है इसका answer A part sorry B part से ही हो जाएगा, ठीक है। पवन का संधि विच्छेद क्या होगा ये बताना है। तो देखिए पवन का संधि विच्छेद जो होता है पो प्लस अन होता है, ठीक है। पवन यानी पो प्लस अन मिलकर पवन संधि बच्चा बनता है, ठीक है, संधि विच्छेद होकर। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से संकर शब्द का कौन सा है, इसमें से बताना है कौन सा संकर शब्द है।
तो संकर शब्द हो जाएगा इसमें चुगलखोर, ठीक है, आंसर इसका चुगलखोर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अवनी, अवनी शब्द का विलोम क्या है? तो अवनी शब्द का विलोम जो होता है वो अंबर होता है, ठीक है, आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा व्यंजन संघी संघर्षी है? तो व्यंजन संघर्षी में जो है हा शब्द आएगा, आंसर इसका ए पार्ट से होगा। व्यंजन संघर्षी में जो है चार शब्द आते हैं, सा, शा और शा और हा, ये चार शब्द जो होते हैं वो संघर्षी होते हैं, या इन्हें ऊष्मी ऊष्म व्यंजन भी कहा जाता है, ठीक है। तो इसमें से हा जो है ये ए पार्ट से ही हो जाएगा। शुद्ध वाक्य का चयन करना है कि इस इसमें से बताना है कौन सा वाक्य जो है शुद्ध है। तो इस ग्रंथ का निर्माण तुलसीदास ने किया। समाज की वर्तमान दशा चिंताजनक है। मैंने तरह तरह के रेशम के कपड़े पसंद किए। तुम्हारी दृष्टि तुम्हारी पुस्तक पर होनी चाहिए, ठीक है। तो इसमें से जो है आंसर इसका बी पार्ट से हो जाएगा, ये शुद्ध वाक्य है, ठीक है। समाज की वर्तमान दशा जो है चिंताजनक है, ठीक है। बाकी अगला क्वेश्चन है, फिर इसमें शुद्ध वाक्य बताना है। देखिए तो इसमें बताना है मध्यकालीन युग में कलाओं की बहुत उन्नत हुई, ठीक है। साहब ने कहा है कि आ, किसी को अंदर ना आने सॉरी जाने दिया जाए, किसी को ना अंदर ना जाने दिया जाए, ठीक है। इस समय मोहन की आयु बीस वर्ष है, ठीक है, और वह चाहे भले ही ना आए पर तुम्हें आना होगा। तो इसमें जो आपका आंसर हो जाएगा शुद्ध वाक्य वो बी पार्ट से ही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निर्देश दिया गया है प्रश्न संख्या तेईस से लेकर पच्चीस तक, निम्नलिखित वाक्यों में उनके अंतिम प्रथम अंतिम अंश संख्या एक और छह के अंतर्गत दिए गए हैं और बीच वाले चार अंश या रा ला वा बिना क्रम के हैं। चारों अंशों के उचित क्रमानुसार व्यवस्थित कर उचित उचित विकल्प बताना है। अब ये देखिए दिया गया इस तरीके से, तो मजदूरों की बस्तियों में, ठीक है, और बिगड़ने की संभावना बनी बनी रहती, तो ये दोनों फिक्स है। अब इसके बीच में बताना कि कौन सा किसके बाद होगा। तो मजदूरों की बस्तियों में वहाँ के बेकार रहने वाले व्यक्तियों के व्यक्ति के अपेक्षाकृत अनजान होने से और कल्याणकारी कार्य कार्यकलापों के ना होने से तथा मनोरंजन शिक्षा आदि की सुविधाओं, तो इसके बाद बताना कि इसमें आ, कौन सा पहला आएगा, कौन इसके बाद दूसरा आएगा। तो देखिए मजदूरों की बस्तियों में व्यक्ति के अपेक्षाकृत ना अनजान होने से, ठीक है, इसके बाद तथा मनोरंजन शिक्षा आदि की सुविधाओं और कल्याणकारी कल्याणकारी कार्यकलापों के कार्यकलापों के ना होने से जो है वहाँ के बेकार रहने वाले व्यक्तियों के बिगड़ने की संभावना बनी रहती। तो इस तरीके से इसको हम सेट करेंगे, ठीक है। तो इसमें आंसर जो हो जाएगा वह रा वा ला और या आएगा, यानी कि आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है।
अगला प्रश्न है, अपने सभी पाठकों के लिए हम आज से, ठीक है, इसके बाद पढ़ के बताना है कि इसमें से कौन सा जो है इसके स्वरूप होगा। और लास्ट में जो दिया गया अतएव हमने इसको उसी रूप में रहने दिया है जहाँ यह था, ठीक है। तो हमने सभी पाठकों के लिए हम आज से, ताकि इस ऐतिहासिक गरिमा अक्षुण्ण रहे, चंद्रकांता उपन्यास का अविकल रूप प्रस्तुत कर रहे हैं, किसी फिल्मी अनुवाद का परिवर्तित होकर नहीं, और नई पीढ़ी तक यह अपने मूल स्वरूप में जाए, ठीक है। इसमें से बताना है कौन सा पहले होगा, उसके बाद कौन सा होगा और उसके बाद कौन सा होगा, ठीक है। तो देखिए इसमें सबसे पहले आएगा अपने सभी पाठकों के लिए हम आज से चंद्रकांता उपन्यास का अविकल रूप प्रस्तुत कर रहे हैं, ठीक है, पहला ये हो जाएगा। इसके बाद ताकि इस ऐतिहासिक युग गरिमा अक्षुण्ण रहे, ठीक है, तो दूसरा ये हो जाएगा। और नई पीढ़ी तक यह अपने मूल स्वरूप में आए, ठीक है, और किसी फिल्म का अनुवाद परिवर्तित होकर नहीं, ठीक है। चौथा यह होगा किसी फिल्मी अनुवाद का परिवर्तित होकर नहीं, अतएव हमने इसको उसी रूप में रहने दिया है, ठीक है, जैसा यह था। तो आंसर इसका सी पार्ट से ही हो जाएगा, पहले रा आएगा, फिर या आएगा, फिर वा आएगा, फिर ला हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि दूरदर्शन पर प्रदर्शित हो दो धारावाहिक, लोग इनकी पहले से प्रतीक्षा करते रहते हैं, इतने लोकप्रिय हैं कि और इन्हें देखने के लिए पहले रामायण और महाभारत अपने सारे कामकाज छोड़ देते हैं, ठीक है। तो देखिए इनमें से मिलाना है कि कौन पहले होगा कौन बाद में होगा, ठीक है। तो इसमें देखिए दूरदर्शन पर प्रदर्शित दो धारावाहिक, तो इसमें पहला हो जाएगा पहले रामायण और अब महाभारत, ठीक है। इसके बाद इतने लोकप्रिय रहे हैं कि कि लोग इनकी पहले से प्रतीक्षा करते रहते हैं और इसके बाद जो है और इन्हें देखने के लिए अपने सारे काम काज छोड़ देते हैं। तो इस तरीके से इसमें पहला हो जाएगा वाह, दूसरा हो जाएगा रा और तीसरा हो जाएगा या और चौथा हो जाएगा ला। तो इस तरीके से आंसर इसका डी पार्ट से ही हो जाएगा, ठीक है। अगला निर्देश है पच्चीस प्रश्न संख्या 26 से 30 तक निम्नलिखित अवतरण को पढ़ कर संबद्ध वैकल्पिक उत्तरों में से सही उत्तर का चयन करना, ठीक है। अब ये देखिए कोई एक पैसेज दिया गया है, पैसेज से जो है क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है। अब इसमें देखिए 25 से लेकर 30 तक जो है क्वेश्चन दिया गया है, तो इसमें हम पहले सबसे पहले हम क्वेश्चन को ही पढ़ लेते हैं, ठीक है। इसके बाद हम पैसेज को पढ़ेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, आज का मानव अपने व्यक्तित्व और अस्तित्व के प्रति इसलिए संकाल संकाल है क्योंकि, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है, हमारी विज्ञान धृत शिक्षा की सर्वाधिक महत्वपूर्ण then है, क्या then है, ठीक है। इसके बाद चौथा क्वेश्चन है, मानव जीवन को भस्मासुर बनने से रोक कैसे रोक सकता है।
इसके बाद आधुनिक मानव विकास को सर्वांगीण नहीं किया जा सकता क्योंकि, ठीक है, और अणु विस्फोटक को मानवता मानवतावाद की मर्यादा देना तभी संभव है जब व्यक्ति की, अब इसमें हम देखेंगे, ठीक है, अब ये सब निकालना है इस जो पैसे दिया गया है इसके पैरा से, ठीक है। तो देखिए अब पढ़ते हैं इसको। शिक्षा को वैज्ञानिक और प्राविधिक मूलाधिकार देकर हमने जहाँ तक भौतिक प्रवेश को पूर्णतया परिवर्तित कर दिया है और जीवन को अप्रत्याशित गतिशीलता दे दी है, वहाँ साहित्य, कला, धर्म और दर्शन को अपनी चेतना से बहिष्कृत कर मानव विकास को एकांगी बना लिया, ठीक है। पिछली शताब्दी में विकास के सूत्र प्रकृति के हाथ से निकलकर मनुष्य तथा विज्ञान के हाथ में पहुंच गए हैं, ठीक है। और इस बंद गली में पहुंचने का अर्थ है मानव जाति का नाश भी हो सकता है। इसलिए नैतिक और आत्मिक आत्मिक मूल्यों के साथ साथ विकसित होने की आवश्यकता है, जिससे हमारे जो विज्ञान हमारे लिए भस्मासुर का हाथ न बन जाए, ठीक है। तो व्यक्ति की क्षुद्रता यदि राष्ट्र की क्षुद्रता बन जाती है तो विज्ञान भस्मासुर बन जाता है। इस सत्य को प्रत्येक क्षण हमने सामने रखकर ही अणु विस्फोट को मानव प्रेम और लोकहित की मर्यादा दे सकेंगे। अपर अपरिसीम भौतिक शक्तियों का स्वामी मानव आज अपने व्यक्तित्व के प्रति आस्थावान नहीं है और प्रत्येक क्षण अपने अस्तित्व के संबंध में शंकाग्रस्त है, ठीक है। अब क्वेश्चन देखते हैं तो आज का मानव अपने व्यक्तित्व और अस्तित्व के प्रति इसलिए शंकालु है क्योंकि वह विज्ञान की विध्वंसक शक्तियों से भयभीत है, उसका आत्मविश्वास लुप्त हो जा होता जा रहा है, मानव शरीर मानव ईश्वर के प्रति आस्थावान नहीं है, वह सीमित भौतिक राशियों का स्वामी है। तो इसमें ए पार्ट सही हो जाएगा, वह विज्ञान की विध्वंसक शक्तियों से भयभीत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हमारी विज्ञान धृत शिक्षा की सर्वाधिक महत्वपूर्ण then है then है क्या then है? जीवन का एकांगी विकास, जीवन का जो है गतिशील जीवन का प्रत्यावर्तन, जीवन का अपरिसीम भौतिक विकास, जीवन का सर्वांगीण विकास। तो इसका आंसर सी पार्ट हो जाएगा, अपरिसीम भौतिक विकास जीवन का जो होता है वो सर्वाधिक महत्वपूर्ण then है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव जीवन को भस्मासुर बनने से कैसे रोक सकता है? तो नैतिक आत्मिक मूल्यों को विकसित करके रोका जा सकता है। आधुनिक मानव विकास को सर्वांगीण नहीं कहा जा सकता क्योंकि क्योंकि साहित्य, धर्म, कला आदि मानव चेतना से निर्वासित है। तो आंसर इसका ए पार्ट ही सही हो जाएगा। अणु अणु विस्फोटक को मानवतावाद की मर्यादा देना तभी संभव है जब व्यक्ति की जो है क्षुद्रता तो को राष्ट्र की क्षुद्रता ना बनने दिया जाए, ठीक है। राम बेरी बेनी राम वृक्ष बेनीपुरी की रचना जो है माटी की मूर्ति किस साहित्यिक विधा से संबंधित है? तो ये जो है एक रेखा चित्र है। तो आंसर इसका सी पार्ट से हो जाएगा, रेखा चित्र। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बोली पूर्वी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती? तो पूर्वी हिंदी के अंतर्गत जो है अवधी बोली नहीं आती, बाकी छत्तीसगढ़ी, मगही और बघेली ये सारे जो है पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती हैं, ठीक है।
भारतेंदु हरिश्चंद्र का कौन सा नाटक बंगला भाषा से अनुदित है? तो वो है विद्या सुंदर। आंसर इसका ए पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है। मुगल बादशाह ने किस कवि को महाकवि राय की पदवी दी थी? तो वो थे सुंदर। सुंदर को महाकवि राय की पदवी दिया गया था मुगल बादशाह शाहजहां के द्वारा, ठीक है। अगला रिक्त स्थान भरना है तो व्यंग लेखक जो है सामाजिक डैश पर तीसा तीखा प्रहार करता है, तो किस पर? तो विद्रूपता पर जो है तीखा प्रहार करता है व्यंग लेखक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि हैं? तो वो है कबीर दास। आंसर इसका ए पार्ट से हो जाएगा, कबीर जो है वो ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, जयचंद्र प्रकाश नामक महाकाव्य के लेखक कौन है? तो भट्ट केदार ने इस लेखक को लिखा, महाकाव्य को लिखा है, तो आंसर इसका डी पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है। मैथिली शरण गुप्त का संबंध आधुनिक काल के किस युग से है? तो द्विवेदी युग से है। आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा। ठिठुरता हुआ गणतंत्र इस व्यंग के संग्रह के व्यंगकार कौन है? तो इसके व्यंगकार के जो हैं वो हैं हरिशंकर परसाई, ठीक है। हरिशंकर परसाई द्वारा ये व्यंग्य लिखा गया है ठिठुरता हुआ गणतंत्र। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित रचनाओं में उनके साहित्य की विधा के साथ सुमेलित करके चिन्हित करना, ठीक है। अब देखिए, निर्मला नाटक, चिता के फूल कहानी, इसके बाद है वरदान निबंध और भारत दुर्दशा जो उपन्यास, इनमें से बताना है कि कौन सा क्या है, ठीक है। तो इसमें हम देखते हैं तो निर्मला जो है वो एक उपन्यास है, ठीक है, और चिता के फूल जो है वो एक निबंध है, और वरदान जो है वो एक कहानी है, और भारत दुर्दशा जो है वो एक नाटक है, ठीक है। तो आंसर इसका डी पार्ट सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि इक्यासी क्वेश्चन है नंबर कि एडमिरल कप किससे संबंधित है? एडमिरल कप जो है ये नौकायन से संबंधित है। आंसर इसका डी पार्ट सही हो जाएगा। एडमिरल कप का आयोजन जो है नौकायन में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राष्ट्रपति निर्विरोध निर्वाचित किया गया? तो वो थे एन संजीव रेड्डी, ठीक है। आंसर इसका डी पार्ट से हो जाएगा। एन संजीव रेड्डी जो है भारत के ऐसे पहले राष्ट्रपति थे जो निर्विरोध चुने गए थे। उनका कार्यकाल जो 25 जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर 25 जुलाई उन्नीस सौ बयासी तक रहा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो आवश्यकता जो है विहीनता सिद्धांत के प्रतिपादक अर्थशास्त्री कौन है? तो वह है प्रोफेसर जे के मेहता। आंसर इसका बी पार्ट से हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि सूर्य का दीप्तमान आमुख जिसे हम देखते हैं क्या कहलाता है? तो वो प्रकाश मंडल कहलाता है। आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है। नर्मदा के अतिरिक्त कौन सी दूसरी नदी अमरकंटक से निकलती है? तो वो है सोन, ठीक है। डी पार्ट इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कब अग्नि ज्वलनशील नहीं हो पाती? तो हवा में ऑक्सीजन जब पंद्रह परसेंट से कम हो जाता है तो अग्नि जो है ज्वलनशील नहीं हो पाती, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश शासन को भारत से उखाड़ फेंकने के लिए इनमें से किसने फ्रांसीसियों की मदद मांगी थी? तो वो थे टीपू सुल्तान। आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा। टीपू सुल्तान ने ब्रिटिश शासन को भारत से उखाड़ फेंकने के लिए फ्रांसीसियों से मदद मांगी थी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसमें सर्वाधिक ऊर्जा होती है? तो वो होता है नीला प्रकाश, ठीक है। नीले रंग के प्रकाश में जो है सर्वाधिक ऊर्जा होती है। किसी भी रंग की ऊर्जा इसकी तरंगदैर्घ्य के विपरीत अनुपात अनुपातिक होती है। विबग्योर के अनुसार इंडिगो और नीले में न्यूनतम तरंगदैर्घ्य होता है, इसीलिए नीला नीला प्रकाश में जो है अधिकतम ऊर्जा स्तर होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध बांसुरी वादक हरिप्रसाद चौरसिया का जन्म कहाँ हुआ था? तो हरिप्रसाद चौरसिया का जन्म जो है वो आ, लोकनाथ इलाहाबाद में हुआ था। आंसर इसका जो है सी पार्ट सही हो जाएगा। बधाई कौन सी विधा है ये पूछा गया था, तो बधाई जो है वो बुंदेलखंड का एक लोक संगीत है, तो आंसर इसका ए पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2014-15 में भारत का कुल खाद्यान्न कितना था? तो इनमें से कोई ऑप्शन नहीं सा, नहीं सही था, क्योंकि 2014-15 में भारत का कुल खाद्यान्न जो है दो सौ इक्यावन दशमलव एक दो मिलियन टन था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारत सॉरी धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या है, ठीक है। देखिए धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है प्रश्न काल में चौदह सौ दस प्रति चौदह सौ दस रुपये प्रति क्विंटल था, लेकिन वर्तमान काल में देखा जाए वर्तमान में दो हज़ार बीस सॉरी दो हज़ार बीस इक्कीस की बात करें तो इसमें जो है भारत और धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य है वो अट्ठारह सौ अड़सठ रुपये प्रति क्विंटल है, ठीक है। और इसके बाद अगर हम बात करें दो हज़ार इक्कीस बाईस की तो उन्नीस सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल है इक्कीस बाईस में, तो इस तरीके से बहत्तर रुपये की बढ़ोतरी हुई है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, वर्तमान का पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है कि पूर्ति अपनी मांग का सृजन स्वयं करती है, यह कथन किसका है? तो ये कथन जो है जे बी से द्वारा कहा गया, ठीक है। जे बी से के अनुसार जो है कथन कथनानुसार पूर्ति अपनी मांग का सृजन स्वयं करती है, ठीक है। माई कंट्री माई लाइफ किसकी आत्मकथा है? तो ये लाल कृष्ण आडवाणी की आत्मकथा है, ठीक है, माई कंट्री माई लाइफ. अगला क्वेश्चन है कि भारतीय राजस्व की कौन सी मुख्यमंत्री अपनी विरोधी पार्टी के अध्यक्ष से विवाहित थी? तो इसका आंसर हो जाएगा बी पार्ट, सुचेता कृपलानी, ठीक है। सुचेता कृपलानी जो थी अपने मुख्यमंत्री की अपनी विरोधी पार्टी के अध्यक्ष से विवाहित थी, ठीक है। उत्तर प्रदेश राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी थी, जिन्होंने विरोधी पार्टी के अध्यक्ष से विवाह किया था। अगला क्वेश्चन है, मैगी नूडल्स जिन्हें हाल ही में भारत में प्रतिबंधित किया गया है, सर्वप्रथम 1860 के दशक में आसपास कहाँ प्रचलित किया गया था? तो ये जो है स्विट्जरलैंड में प्रचलित किया गया था सर्वप्रथम। अब ये करंट का क्वेश्चन था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत के अन्य भाषाओं में के गजन, वादिया, अदि जौहर और शिष्टाचार के शब्दों का क्या अर्थ है? तो देखिए इसका अर्थ होता है धन्यवाद, ठीक है। गजन, वादिया, अदि जौहर आदि जो है शिष्टाचार शब्द है, इसका अर्थ होता है धन्यवाद, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि प्रधानमंत्री द्वारा घोषित निम्नलिखित योजनाओं में से कौन सी 9 मई 2015 को प्रारंभ नहीं की गई थी? यानी कि 9 मई 2015 को प्रारंभ बहुत सारी योजनाएं हुई थी, तो उनमें से बताना कौन सी योजना जो है 9 मई 2015 को नहीं प्रारंभ की। योजना परियोजना से संबंधित हमने एक वीडियो बनाई है जो कि स्पीडी और घटना चक्र मिलाकर है। इसमें केंद्र की योजना, ठीक है, केंद्रीय की योजना प्लस जो है राज्य सरकार की योजनाएं, राज्य सरकार की खासकर उत्तर प्रदेश की पूरे पाँच साल में जितनी भी योजनाएं चालू हुई वो सारे इस वीडियो में हैं, ठीक है। तो इसका भी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से उसको देख सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, योजना से संबंधित क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा और इसमें संपूर्ण योजना समाहित है। कोई भी योजना लगभग छुट्टी, जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट योजनाएं हैं सारे के सारे इसमें मैंने बताया और डिटेल में उसको जो है देखा गया, तो आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसमें आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री आवास योजना। प्रधानमंत्री आवास योजना जो है ये 25 जून 2015 को स्टार्ट किया गया था और ये 9 मई 2015 को सॉरी नौ हाँ नौ मई 2015 को स्टार्ट नहीं किया गया। तो आंसर इसका डी पर। बाकी अटल पेंशन योजना, सुरक्षा जीवन योजना, जीवन ज्योति योजना, ये तीनों योजनाएं 9 मई 2015 को स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस प्रतिभाशाली खिलाड़ी को अगस्त 2015 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ये भी करंट से संबंधित क्वेश्चन था, जब 2015 का यह पेपर हुआ था तो उसमें आया था, ठीक है, तब उसका आंसर था सानिया मिर्जा, ठीक है। अब आप इसमें 2020-21 का जो है देख लीजिएगा और इसमें इसमें इसका नाम भी बदल दिया गया, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया नाम, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सशस्त्र नेताओं द्वारा सेनाओं द्वारा भारतीय सशस्त्र सेनाओं द्वारा पाकिस्तान से हाजी पीर की लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? तो यह वर्ष 1965 में लड़ी गई थी, ठीक है। आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन था, नागार्जुन कौन थे? नागार्जुन एक बौद्ध दार्शनिक थे, ठीक है, डी पार्ट इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मुगल सम्राट अनपढ़ था? तो वो था अकबर, ठीक है। आंसर इसका ए पार्ट सही हो जाएगा, अकबर जो था वो पढ़ा लिखा नहीं था। अगला क्वेश्चन है, कुछ वर्ष पहले किस एशियाई देश ने अपना राष्ट्रगान बदल दिया? ये भी जो है करंट से संबंधित क्वेश्चन है, तो करंट में जो भी हुआ है आप लोग उसको जरूर पढ़िएगा। तो इस उस समय जो है नेपाल ने अपना राष्ट्रगान बदल दिया था, तो आंसर इसका बी पार्ट सही था, ठीक है। तीस नवंबर 2006 को नेपाल ने अपना राष्ट्रगान जो है बदल दिया था, परंतु आधिकारिक रूप से इसकी पुष्टि 20 अप्रैल 2007 को हुई थी। अगला प्रश्न है, विक्टोरिया पार्क जिसे अब जंग ए आज़ादी पार्क का नाम दिया गया है, कहाँ पर स्थित है? तो ये मेरठ में स्थित है, ठीक है। दो कांच के गिलास एक दूसरे से एक के अंदर दूसरा चिपक जाते हैं, उन्हें कैसे अलग किया जा सकता है? तो उन्हें जो है बाहरी गिलास को गर्म करके गर्म पानी में डालकर जो है अलग किया जा सकता है, ठीक है। आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, थॉमस रो मुगल सम्राट जहांगीर से किस किले पर मिला था? तो वो था आगरा का किला, सॉरी अजमेर का किला, ठीक है। इसमें अजमेर आंसर सही हो जाएगा। अज, अजमेर के किले पर जो है थॉमस रो मुगल सम्राट जहांगीर के किले जहांगीर से मिला था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश में यूरेनियम का सर्वाधिक भंडार है? तो वो है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में यूरेनियम का सर्वाधिक भंडार है, ठीक है। विश्व में प्रथम स्थान है भंडार के मामले में यूरिया यूरेनियम के। नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना से नहीं मिलती है? तो वो है सोन। बाकी केन, बेतवा, चंबल ये तीनों नदियां जो है यमुना से मिलती हैं। सोन नदी जो है ये यमुना से नहीं मिलती, ठीक है। ये सोन नदी जो है अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। अगला क्वेश्चन है, गंडक सिंचाई योजना किन प्रदेशों का एक संयुक्त प्रयास है? तो ये जो है उत्तर प्रदेश और बिहार का संयुक्त प्रयास है। आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस आ, किसने भूमि नाम मापांकन की व्यवस्था प्रारंभ की गई थी? तो ये शेरशाह सूरी द्वारा किया गया था। आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है। शहद का प्रमुख घटक क्या है? शहद का प्रमुख घटक जो होता है वो फ्रक्टोस है, ठीक है। शहद का प्रमुख घटक जो है फ्रक्टोस है। बाकी जो तीनों गैलेक्टोज, सुक्रोज, माल्टोज ये जो है चीनी के प्रमुख घटक हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा भूटान का वर्तमान राजा है? ठीक है, तो उस समय जो है जिग्मे खेसर नामग्याल नामग्याल वांगचुक हैं, ठीक है, वांगचुक थे। तो आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, तो मनुष्य जीवन का सर्वोत्तम ध्येय है केवल, इसका अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है इच्छाओं पर का पर जो है विजय प्राप्त करना। केवल कैवल्य क्या अर्थ है? इच्छाओं पर विजय प्राप्त करना, ठीक है। विटामिन शब्द का जनक कौन है? विटामिन शब्द के जनक जो थे उनका नाम था कासिमिर फंक, ठीक है। कासिमिर फंक ने विटामिन शब्द की खोज किया था, ठीक है। अगला प्रश्न है कि इनमें से किसने अकबर की धार्मिक राजनीति की धार्मिक नीति की आलोचना की थी? तो वो थे बदायूं ने, ठीक है। बदायूं ने अकबर की धार्मिक नीति की आलोचना की थी। प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर अवस्थित है? तो ये जो है वो हम्पी राज्य में स्थित है, ठीक है। हम्पी हम्पी क्या कहते हैं, हम्पी शहर में स्थित है और हम्पी जो इसमें कर्नाटक में स्थित, कर्नाटक राज्य में स्थित है, ठीक है। वहीं पर ये विरूपाक्ष मंदिर है। अगला क्वेश्चन आया था, सिंचाई के लिए 16 मील लंबी चोल झील का निर्माण निम्नलिखित में से किस चोल शासक ने कराया था? तो ये राजेंद्र प्रथम ने कराया था। तो आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है। चोल शासक राजेंद्र प्रथम ने सिंचाई के लिए 16 मील लंबी चोल झील का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन जो कि करंट अफेयर से पूछा गया था कि रियो ओलंपिक खेल 2016 में भाग लेने वाला सबसे नया देश कौन सा है? तो वो है साउथ सूडान। आंसर इसका बी पार्ट था उस समय। अब रियो ओलंपिक 2020 भी हुआ, यानी कि उसको 21 में हुआ था और उससे संबंधित मैंने वीडियो पूरा बनाया हुआ, आप लोग जाकर वहाँ से चैनल पेज से उसको देख सकते हैं, ठीक है। जो कि ओलंपिक के बारे में पूरा डिटेल में सारा कुछ दिया गया कि भारत में कितने पार्टिसिपेट किया, भारत ने कितने मेडल जीते, स्वर्ण पदक स्वर्ण पदक किसने जीता और रजत पदक किसने जीता, कांस्य पदक किसने जीते, सारे सारे मैंने उसमें कवर कराया हूँ, ठीक है। आप लोग उस चैनल पेज पर जाकर उसको देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत अभियान जिसमें आम आम सफाई के साथ बड़ी संख्या में शौचालयों का निर्माण होना का शुभारंभ कब किया गया, कब किया गया, ठीक है। अब देखिए ये योजना से संबंधित क्वेश्चन है जो कि 2 अक्टूबर 2014 को किया गया है और योजना से संबंधित अभी लेटेस्ट में मैंने वीडियो कराई हुई है जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप उसको देखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जीरो इफेक्ट व जीरो डिफेक्ट, जीरो डिफेक्ट व जीरो इफेक्ट किससे महत्वपूर्ण रूप से संदर्भ में जुड़े हुए हैं? तो ये जुड़ा हुआ है मेक इन इंडिया मिशन से, ठीक है। आंसर इसका बी पार्ट से ही हो जाएगा। अगला प्रश्न था, और सभी कुछ प्रतीक्षा कर सकता है किंतु कृषि नहीं, ये उद्गार किसका है, कथन किसका है? तो ये कथन जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा कहा गया था, ठीक है। भारत में रजत क्रांति किससे संबंधित है? तो रजत क्रांति जो है वो अंडा और चिकन उत्पादन से संबंधित है, ठीक है। बी पार्ट से ही हो जाएगा। क्रांतियों से संबंधित मैंने एक वीडियो कराया हुआ है जो कि इसी में है, परीक्षा मंथन की बुक में, ठीक है। तो आप परीक्षा मंथन की पूरी बुक के पांचों पार्ट देखे होंगे तो आप समझ गए होंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है, केसर के लिए पौधे का कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? तो वो वर्तिकाग्र होता है केसर का जो उपयोग में लाया जाता है, ठीक है। तो आंसर इसका डी पार्ट से ही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, महाजनी प्रथा का सर्वप्रथम उल्लेख निम्नलिखित में से किस प्राचीन ग्रंथ में हुआ है? तो वो हुआ है शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, ललित जो है किसकी उत्तम किस्म है? तो ये जो है अमरूद की उत्तम किस्म है। अब इससे संबंधित ग्रामीण विकास से संबंधित मैंने घटना चक्र की बुक और परीक्षा मंथन की बुक दोनों करा दी है, जिसमें ये आपको ललित जरूर मिलेगा अगर आपने वीडियो देखा होगा, ठीक है, जो कि बहुत डिटेल रूप से कराई गई है, तो उसको देखिए, आपके एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला प्रश्न आया था कि कृषि कार्य में लगे ट्रैक्टर की आवाज़ किस स्तर से अधिक नहीं होनी चाहिए? तो वो 90 डेसिबल से अधिक नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन आया था, सेंट्रीफ्यूगल पंप का पानी निकालने के लिए कब प्रयोग किया जाता है? तो इसका प्रयोग जो है जब पानी का स्रोत और निकास दोनों ज़्यादा हो तब इस पंप का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, धान में भूसी का प्रतिशत अनुपात कितना होता है? तो धान में भूसी का परसेंटेज जो है बीस परसेंट लगभग होता है, तो आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चावल के उन्नत बीज के प्रति हेक्टेयर बीजारोपण की दर कितनी होनी चाहिए? तो ये पंद्रह किलोग्राम होना चाहिए प्रति हेक्टेयर, ठीक है। ये भी इसके बारे में भी बहुत डिटेल में कवर कराया हुआ है, आप लोग ग्रामीण विकास की जरूर वो वीडियो देखिए क्योंकि उससे संबंधित क्वेश्चन बनने की संभावनाएं हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं तो आ, कौन सा अम्लीय धरती पर सफलता से उगाया जा सकता है? तो वो है खीरा, ठीक है। आंसर इसका सॉरी खीरा नहीं होगा। कौन सा अम्लीय धरती पर सफलता से उगाया जाता है? तो वो है तरबूज। तरबूज जो है अम्लीय धरती पर सफलता से उगाया जा सकता है। पूसा रसराज किसकी उन्नत किस्म है? ठीक है, तो ये खरबूजा की उन्नत किस्म है। आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा। उन्नत किस्म से संबंधित मैंने वीडियो कराई हुई है, आप लोग उसको देख सकते हैं, ठीक है। उत्तर भारत में गेहूं के फसल की हेरफेर किससे की जाती है? तो मूलतः धान से की जाती है हेरफेर, यानी कि धान के बाद गेहूँ, गेहूँ के बाद धान, गेहूँ के बाद धान, यही बोया जाता है इस तरीके से। एक हार्स पावर किसके बराबर होता है? तो सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है, ठीक है। कूड़े से हरित ऊर्जा का निर्माण निम्नलिखित में से कौन से राज्य अग्रणी है? तो वो राज्य है पंजाब और महाराष्ट्र, ठीक है। आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है। वैज्ञानिक अनुमान से इस ग्रह पर कितने वृक्ष हैं अब तक ये बताना, चार सौ बाईस बिलियन या फिर ती, तीन ट्रिलियन या चार सौ बिलियन या फिर अनुमान, कोई अनुमान नहीं। तो अनुमान है वो है सी पार्ट चार चार सौ बिलियन जो है इस ग्रह पर वृक्ष हैं टोटल। अगला अगला बात करते हैं तो इन इनमें से कितने परसेंटेज ग्रामीण परिवार की रसोई में परंपरागत लकड़ी गोबर आदि से खाना बनाया जाता है? तो ये है पचासी परसेंट। आंसर इसका डी पार्ट से हो जाएगा, पचासी परसेंट ग्रामीण परिवार रसोई में परंपरागत लकड़ी गोबर आदि से खाना बनाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कितने परसेंट ग्रामीण परिवार की रसोई में मिट्टी के तेल से खाना बनाया जाता है? तो वो अब एक परसेंट रह गए हैं, ठीक है। आंसर इसका एक परसेंट सही हो जाएगा। जाबो ग्रामीण खेती कृषि करने का तरीका कहाँ विद्यमान है? तो ये जो है नागालैंड में विद्यमान है। आंसर इसका नागालैंड हो जाएगा, ठीक है। जाबो जो है ग्रामीण खेती करने का तरीका ये नागालैंड में अभी भी है, ठीक है। अगला प्रश्न है कौन किसान चैनल किसान चैनल का प्रधानमंत्री द्वारा कब उद्घाटन किया गया? तो ये जो है छब्बीस मई 2015 को उद्घाटन किया गया था किसान चैनल का, ठीक है। छब्बीस मई 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किसान चैनल का उद्घाटन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन निम्नलिखित में से कौन से दो जुताई के प्राथमिक उपकरण हैं, ठीक है। उपकरण बताना है कि कौन से इसमें से दो जुताई के जो है प्राथमिक उपकरण कहलाते हैं, तो वो मल्टीबोल्ड हर और इसके बाद डिस्क हैरो जो होता है ये दोनों प्राथमिक उपकरण कहलाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंचाई में जल प्रयोग की कुशल मितव्ययिता के अनुसार कौन सा प्रणाली जो है श्रेयस्कर है? तो वो है ड्रिप प्रणाली, ठीक है। ड्रिप प्रणाली सबसे सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है। आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा। मिट्टी का कटाव सर्वाधिक किस प्रकार की मिट्टी में होता है? तो सर्वाधिक कटाव जो है बलुई मिट्टी में होता है। आंसर इसका ए पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है। भारत में टोटल कुल सिंचित क्षेत्र कितना है? तो पचपन परसेंट है, ठीक है। अभी ये प्रश्न काल में था, अब लगभग सड़सठ परसेंट सिंचित क्षेत्र हो गए हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, इस प्रदेश में प्रचलित धरातल की माप में से कौन सा सही नहीं है, ठीक है। तो इसमें बताना है कि प्रदेश यानी कि उत्तर प्रदेश में कौन सा जो है माप प्रचलन में नहीं है। बीस कचवांसी बराबर एक विश्वांसी ये है, बीस विश्वांसी बराबर एक दस विश्वा ये गलत है, ठीक है। ये बीस बिस्वा बराबर एक बीघा ये भी सही है, एक बीघा बराबर पचपन गुणे पचपन वर्ग गज, ठीक है। और बीस बिस्वा बराबर दस बिस्वा ये सही नहीं है, बीस विश्वांसी बराबर दस बिस्वा ये सही नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि वार्षिक क्रम और वर्षांतर फसल उगाने की व्यवस्था को क्या कहते हैं, ठीक है। तो इसको कहा जाता है फसल रोपण अनुक्रम, ठीक है। वार्षिक क्रम और वर्षांतर फसल उगाने की व्यवस्था को फसल रोपण अनुक्रम कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष भारत में कितना कृषि का कूड़ा और खरपतवार निकलता है? तो साढ़े तीन सौ मिलियन कूड़ा खरपतवार निकलता है, ठीक है। आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा, साढ़े तीन सौ मिलियन टन। अगला क्वेश्चन है, भारत में ग्रामीण पंचायत की कुल संख्या कितनी है? तो ग्रामीण पंचायतों की कुल संख्या जो इनमें से दिया गया है तीनों पार्ट में से कुल नहीं है, बाकी बल्कि भारत में ग्राम पंचायतों की कुल संख्या जो है लगभग ढाई लाख है, ठीक है, दो लाख पचास हज़ार है। तो इस तरीके से इसका आंसर जो है डी पार्ट सही हो जाएगा और इस आंसर इसका जो है दो लाख पचास हज़ार आंसर सही है, ठीक है। भारत में कुल वन क्षेत्र की संख्या की बात करें तो इसमें जो है जो दिया गया तीनों में ये गलत है। भारत में कुल वन क्षेत्र की बात करें तो आठ लाख सात हज़ार दो सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर है, जो कि दो हज़ार उन्नीस के अनुसार अभी तक इतना हो गया है, ठीक है। अब वन फॉरेस्ट रिपोर्ट जो है दो हज़ार बाईस भी आ चुका है, तो उसमें आप नया लेटेस्ट डाटा देख सकते हैं, ठीक है। कुल खेती क्षेत्र से तात्पर्य होता है, कुल क्षेत्र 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 से जो है तात्पर्य क्या होता है? तो वर्ष में कुल शुद्ध खेती किया गया क्षेत्र प्लस वह क्षेत्र जिसमें एक बार से अधिक खेती की गई हो, ये तात्पर्य होता है, ठीक है। आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी रूट जो है क्रॉप नहीं है? तो क्रॉप रूट कौन सी नहीं होती? तो वो होता है ईख। ईख जो है रूट क्रॉप नहीं होती, बल्कि आलू, चुकंदर, शकरकंद ये सभी रूट जो है क्रॉप होती हैं, परंतु ईख जो है ईंट ईख यानी कि गन्ना रूट जो है क्रॉप नहीं होती। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि गेहूं में प्रोटीन का कितना परसेंट पाया जाता है? तो गेहूं में प्रोटीन का लगभग बारह परसेंट होता है, ठीक है। आंसर इसका दस से बारह परसेंट प्रोटीन पाया जाता है गेहूं में। परिक्षेत्रीय मृदा को और क्या कहते हैं? तो परिक्षेत्रीय मृदा को जो है ड्रिफ्ट मृदा, ट्रांसपोर्टेड मृदा, अल्विलियल मृदा और अल्विलियल मृदा और ये तीनों नाम से जानते हैं, तो यानी कि उपयुक्त सभी सही हो जाएगा, ठीक है। इसमें एनपीके की किस अनुपात के प्रयोग संस्तुति की गई है? तो वो अभी जो है अनुपात है वो चार अनुपात दो अनुपात दो की संस्तुति की, की गई है, ठीक है। अभी मैंने एनपीके मतलब N means nitrogen, P means phosphorus और के मीन्स जो है पोटेशियम होता है। पूसा रूबी किसकी उन्नत किस्म है? तो पूसा रूबी जो है ये टमाटर की उन्नत किस्म है। आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा। एक थ्रेसर द्वारा दानों का अधिक नुकसान होता है यदि इसकी गति अधिक हो, इसकी गति मंद हो, पकी फसल को थ्रेसर में डालने में कमी हो या दाना निकालने में गति अधिक हो। तो थ्रेसर द्वारा दानों का अधिक नुकसान होता है यदि इसकी गति अधिक हो, ठीक है। तो आंसर इसका ए पार्ट सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि दीमक को नष्ट करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त रसायन कौन सा है? तो वो है मोनोक्रोटोफस, ठीक है। मोनोक्रोटोफस है जो कि दीमक को नष्ट करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है इनमें से कौन ग्रामीण विकास के वर्तमान कैबिना यानी कि कैबिनेट मंत्री हैं, ठीक है। तो प्रश्न काल में जो थे वो थे चौधरी बीरेंद्र सिंह। इस समय जो है नरेंद्र नरेंद्र सिंह तोमर हैं, ठीक है। इस समय नरेंद्र सिंह तोमर जो है इस समय वर्तमान में कैबिनेट मंत्री हैं ग्रामीण विकास के, ठीक है। फसल कटाई परीक्षण यानी क्रॉप कटिंग एक्सपेरिमेंट किस लिए जाने जाते हैं? तो ये जो है उपज का अनुमान लगाने के लिए किए जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आंवले का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो ये प्रतापगढ़ में होता है, डी पार्ट इसका सही हो जाएगा। खसरा तथा खतौनी कौन तैयार करता है? तो ये जो है लेखपाल या पटवारी द्वारा तैयार किया जाता है। तो आंसर इसका डी पार्ट सही हो जाएगा। खसरा और खतौनी जो है वो लेखपाल या पटवारी द्वारा तैयार किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें टोटल चकबंदी लेखपाल में 160 क्वेश्चन पूछा गया था जिसका डिस्कशन हुआ, देखा गया। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए जिसकी नया वीडियो हो अपलोड हो तो आपको तुरंत उसका जो है नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट दिन, तब तक के लिए थैंक यू.